अखिलेश सिंग जी, शकील एमद कान जी, मदन मोहन जहा जी, तारिक अनवर जी, इम्रान प्रटापकडी जी, गनहया कुमार जी, जी, मोहमद जावेद जी, एमद अश्वाक करीम जी, अलायंस के नेता दिबगगर भटचारिया जी, मेभू आलम जी, कुनाल जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सब वरिश्ट नेता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहाँ बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, अभी जब, अकिलेश जी का भाशन चल रहा था, तो बगेल जी ने मुझे चुटकुला सुनाया, आपके स्टेट के आपके चीफ मिनिस्टर के बारे में चुटकुला है, मैं सुना देता हूँ, आपको सुनना है? तो आपके चीफ मिनिस्टर, आपके चीफ मिनिस्टर, गवरनर के यहाँ, स्वेरिंग इन के लिए गए, बड़ा धूम धाम था, वहाँ पे बीजेपी के नेता बैटे थे, गवरनर साब बैटे थे, सब हमेले बैटे थे, स्वेरिंग इन होती है, शपत लेते हैं चीफ मिनिस्टर का, उनके मंतरी, दो तीन मंतरी भी शपत लेते हैं, खूब तालिया बचती हैं, और फिर नितीज जी, निकल जाते हैं, वापिस सी एम हाउस के होर चल जाते हैं, गारी में पता लगता है, कि वो अपना शॉल, गवरनर के घर में छोड़ा है, तो ड्राइवर से कहते हैं, भाईया चलो, वापिस चलो, शॉल उठाना है, तो ड्राइवर गाड़ी घुमाता है, गवरनर के घर आता है, नितीज जी निकलते हैं, गवरनर के पास जाते हैं, दर्वाजा कोलते हैं, गवरनर कहते हैं, भाई, इतनी जल्दी वापिस आ गए, तो ये हालत है बिहार की, थोड़ा सा दबाव पढ़ता है, और यूटर ले लेते हैं, दबाव क्यों पढ़ा, क्योंकि भिहार में, हमारे गटबंदन ने, एक बात जनता के सामने रखी है, इस यात्रा में, हम पांच न्याए की बात कर रहे हैं, उनमें से एक न्याए, उसको आप समाजिक न्याए कह दीजिए, उसको आप हिस्सेदारी कह दीजिए उसको आप भागिदारी कह दीजिए उसके बारे में हम काम कर रहे हैं मैंने पहले भाशनों में कहा है कि इस देश में अलग-अलग वर्ग के लोग है पिछणी जात के लोग है दलित है आदिवासी है, माइनौरिटी है, जनरल कास्ट के लोग है हर समाज में कमजोर लोग है OBC समाज देश का सबसे बड़ा समाज है मगर अगर मैं आज आप से पूछू कि इस देश में OBC समाज की अबादी कितनी है आप इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते हैं कोई नहीं जानता और मैं सिर्फ एक बात आपके सामने रखना चाहता हूँ आप देश के किसी भी सेक्टर को देख लो सरकार की बात करनी है तो मैंने पिछले भाशनों में कहा जो देश की सरकार को चलाते हैं 90 अपसर है आईएस के अपसर है 90 में से 3 OBC वर्क से आते है और अगर 90 अपसर पूरे के पूरे बजट के बारे में निर्णे लेते है तो ये OBC अपसर 100 रुपे में से 5 रुपे का निर्णे लेते है तो सरकार में ना OBC की ना दलित की ना अधिवाज सी की भागिदारी है सरकार को छोड़िए हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 500 कंपनीज को देख लीजिए उनकी लिस्ट निकालिए उनके मालिकों के नाम पढ़िए आपको उन नाम में से एक धलित एक आधिवासी एक पिछड़ा नहीं मिलेगा मीडिया को देख लीजिए अखबारों को देख लीजिए टीवी को देख लीजिए एक मालिक OBC वर्ग, दलित वर्ग, आधिवासी वर्ग आपको नहीं मिलेगा रिपोर्टर मिल जाएंगे उनको भी कोने में बेठा रखा है जो उनके दिल में वो बोल नहीं पा रहे है मगर सीनियर मैनेजमेंट में और मालिकों में आपको एक OBC एक दलित एक आधिवासी नहीं मिल सकता प्राइवेट एजुकेशन के सिस्टम को देख लीजिए प्राइवेट कॉलेजे उनिवर्सिटीज को देख लीजिए प्राइवेट हस्पताल देख लीजिए एक मालिक आपको OBC दलित आदिवासी का नहीं मिलेगा तो मैं सिर्व ये सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर हम समाजिक न्याय की बात कर रहे हैं तो ये तो स्पष्ट है कि हिंदुस्तान के किसी भी सेक्टर में पिछडों को आदिवासीों को दलितों को न्याय नहीं मिल रहा है अब सवाल बनता है पहला कदम क्या होना चाहिए किसी को चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है पैर में चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है ऐसे करो एक्सरे जाके कर लो एक्सरे करने के बाद साफ पता लग जाता है कि ہड़ी कहां से तूटी है सही बाई मैं सिर्फ ये कह रहा हूं मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि समय आ गया है कि हिंदुस्तान का एक एकसरे हो जाए एक एकसरे हो जाए उसके बाद MRI भी हो सकता है मगर पहले एक एकसरे हो जाए किस देश में किसकी कितनी अबादी है लोगों की गिंती हो जाए जेनरल कास्ट के इतने लोग है उसमें से अमीर इतने है OPC जात के इतने लोग है उसमें से अमीर इतने है गरीब इतने है किसान इतने हैं मजदूर इतने हैं भूके इतने हैं आदिवाशी के इतने लोग हैं इसमें आदिवाश्यों में अलग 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 ट्राइब्स के इतने इतने लोग हैं दलित इतने हैं इसमें दलितों में ये अलग अलग लोग हैं ये भूके मर रहे हैं, ये मज़्दूरी कर रहे हैं, ये सलक बना रहे हैं, बस मैं यही कह रहा हूँ, समाजिक नयाय का यही मतलब है, और समाजिक नयाय का पहला कदम देश का एक्सरे करना है. अब बात समझिए, बात समझिए, नितीश जी कहां भसे, मैं आपको बताता हूँ, मैंने नितीश जी से साफ कह दिया, कि देखिए, आपको जाती जनगरना बिहार में करनी पड़ेगी, हम आपको छूट नहीं देंगे. और RJD ने, हमने ये काम नितीश जी पर दबाव डाल के किया. अब क्या हुआ? अब दूसरे साइट से प्रेशर आया. BJP नहीं चाहती कि इस देश का एक्सरे हो. डरते हैं एक्सरे से. दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा. पता लग जाएगा कि कितने ओबीसी हैं, कितने दलित हैं, कितने आदिवासी हैं. BJP ये नहीं चाहती. BJP चाहती है कि आपका इधर ध्यान जाए, उधर ध्यान जाए, आगे पीछे ध्यान जाता जाए. मगर समाजे की नियाए पे गल्ती से भी आपका ध्यान ना चला जाए. नितिश जी बीच में फच गए. और BJP ने उन्हें रास्ता निकलने का रास्ता दे दिया. और नितिश जी उस रास्ते पे निकल गए. समाजे की नियाए देने की जिमेदारी बिहार में हमारे गड़बंदन की है. नितिश जी की यहां कोई ज़रूरत नहीं है. यहां पे हम अपना काम कर लेंगे. मिलके हमारा गड़बंदन यहां पे जो करनायक कर देगा. यह हुई बात समाजे कि नियाए की. अब मैं आपको आर्थिक नियाए की बात करना चाहता हूँ. आपने मुझे अभी वो माला दिया. मकाने वाला माला उसको लाईए यहां सरा. कहां है वो? मैं एक मिनट में आपको आर्थिक नियाए समझाने जा रहा हूँ. यह बिहार के मकाने इतने मज़यदा रही है, खा गए हूँगे उनको. खा गए? वे वो खा गए? हाँ? लाओ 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 उसको लाओ. तोड़ा मज़ा भी आना चाहिए? आ रहा है? यह आ गया? यह देखो कितना सुन्दर मखाने की माला है. अब यह देखिए. मैं आपको मज़ेदार बात बताता हूँ. इसको यहां लाइए. यह यह दस तकरीबन दस किलो का है. ठीक है? इसको यहां रख दीजिए. यह बिहार के गरीब किसानों का खून पसीना है. शही बात है? यह बिहार के गरीब लोगों ने अपना खून पसीना देकर गंटों पानी में बैठ कर यह हमें दिया है. दस किलो का है यह. आपको मालूम है यह अमरीका में कितने का बिकता है? अमरीका में अगर आप इसको बेचोगे जो बिकरा है. अमरीका में ये बड़ा बिकरा है आज कल वहाँ पे फैशन आ गया है कि मखाना खाएंगे बिहार का मखाना खाएंगे, सबसे पहले उनको मालूम नहीं ये मखाना कहां से आता है पहली बाद ये है मगर मेरा सवाल आप से ये 10 किलो की जो माला है ये अमरीका में कितने रुपे के लिए बिकरेगी चुप हो गए मैंने नेट पे देखा अभी देखा ये माला 15,000 रुपे के लिए अमरीका में बिकरेगी 15,000 रुपे 10 किलो के लिए अब मुझे बताओ इस में से 15,000 रुपे में से बिहार के किसान को कितना रुपया मिल रहा है बिहार का किसान 250 रुपय किलो के बेच रहा है मतलब 2500 रुपय 10 किलो के लिए ये 15 रुपय गलती की मैंने ये 15 रुपय एक किलो का मतलब ये माला अमरीका में एक लाख पचास हजार रुपे के लिए जाएगा गलती कर दी सौरी एक लाख लाख रुपे के लिए ये अमरीका में बिखता है और यहाँ पे हमारे किसान को दो सो पचास रुपे प्रति किलो 2,500 रुपए 10 किलो के लिए मैं आप से पूछना चाहता हूँ यह पैसा जा कह रहा है यह जा कह रहा है किसके हाथ में जा रहा है यह किसान के हाथ में तो नहीं जा रहा है ना तो यह देखिए इसको कहते है आर्थिक अधियाए और ये हर चीज में हो रहा है जो मेकानिक गारी बनाता है जिसने माइक्रोफोन को आज सुबह ठीक किया मोबाइल फोन को जो ठीक करता है जूते बनाता है टी-शर्ट बनाता है जो भी हाथ से काम करता है उसके साथ हिंदुस्तान में भयंकर अन्याय हो रहा है इसके बारे में कोई बोल नहीं रहा मैंने आपको बोला कि 10 किलो की माला अमरीका में एक लाख पचास हजार रुपए के लिए भिक्री है आप हैरान हो गए एक लाख पचास हजार रुपए ये पड़ा हुआ है हमारे सामने इसमें से दो तीन हजार रुपए किसान के जेंब में जा रहे हैं क्या यह अन्याई नहीं है सबसे बड़ा न्याई है तो जब हम आर्थिक न्याई की बात करते हैं हम चाहते हैं कि अगर ये एक लाख पचास हजार रुपए की माला है तो कम से कम 30-40 हजार रुपए तो किसान के हाथ जाएं अगर मेकैनिक काम कर रहा है मोबाइल फोन को कोई ठीक कर रहा है खेत में काम कर रहा है उसको अपनी मेहनत का सई फल तो मिले और जहां भी देखो हिंदुस्तान में मैंने चोटा सो धारन दिया आपको जहां भी देखो जो गरीब है कमजोर है हाथ से काम करता है उसको अपनी तपस्या का फल नहीं मिलता देश में तो ये दो बाते मैं आपसे कहना चाहता था एक किसकी कितनी अबादी है OPC कितने जलित कितने आदिवासी कितने और उन में से कितने गरीब हैं कितनों के पास सरकारी नोक्री है कितने कमपनी में काम कर रहे हैं देश का एक सरे और दूसरा बहुत महत्वपून सवाल देड़ लाक रुपे के माला में से हमारे किसान को धाई हजार तीन हजार रुपे क्यों मिल रहे हैं जादा क्यों नहीं मिल रहे हैं यही दो सवाल है हिंदुस्तान के सामने बाकी सब आपके ध्यान को इधर उधर करने की बात है अब आप कहोगे इसमें बिहार का क्या रोल है बिहार को क्या करना है हजारों साल से ये प्रदेश इस देश को समाजिक नयाए और आर्थिक नयाए दिखा रहा है सोशल मुवम्मट होती है देश जागता है तो बिहार से जागता है गांदी जी के आज हम याद कर रहे है उनकी तपस्या चमपारन में शुरू हुई थी बिहार में शुरू हुई थी इसलिए मैं आपको यहां कह रहा हूँ बीजेपी के लोग आपके ध्यान को इधर उधर करना चाहते है कि कि वो नहीं चाहते कि आप सबसे जरूरी मुद्दे के बारे में बात शुरू कर दो और दो ही मुद्दे हैं आर्थिक नयाए जो मैंने आपको यहां दिखाया और समाजिक नयाए जिसको मैं एकसरे कह रहा हूँ और वो भी पहला कदम है बाई और बेनों पिछले साल हमने भारत जोड़ो यात्रा की कन्या कुमारी से हम कश्मीर तक चले समुदर के टट से शुरूर किया चलते गए चलते गए चलते गए हिमालय तक चले आप सब हमारे साथ चले थे बीजेपी देश में नफरत और हिंसा फैला रही है इनका लक्ष यही है कि आप हिंसा में नफरत में उलजे रहो एक भाई दूसरे से लड़े और आप आर्थिक और समाजिक नयाय की बात मत करो और भारत चोड़ो यात्रा ने देश में एक नया रास्ता दिखाया यात्रा में बिहार के लोग हमारे साथ चले बिंगौल के लोग चले और आपने हमें का देखिए आप कन्या कुमारी से कश्मीर जा रहे हो बिहार बेंगौल उत्तर प्रदेश इसमें से आप यात्रा क्यों नहीं कर रहे हो बात बिल्कुल सही थी इसलिए हमने मनिपूर से बारत चोड़ो न्याई यात्रा शुरू की मनिपूर से क्यों क्योंकि बीचेपी और आरेसेस की विचारदारा ने मनिपूर को जला दिया है सिविल वार का महौल बन गया है लोग मर रहे है घर जलाए जा रहे है और प्रधान मंत्री आज तक वहाँ नहीं गए मनिपूर में शुरू किया नागा लेंड, अरुनाचल, बिंगॉल, असाम और अब हम बिहार आए है यात्रा में हम लंबे भाशन नहीं करते 15-20 मिनट बोलते है 6-7 गंटे आपकी बात सुनते है आज सुबह चाय की दुकान में हमने 3-4 परिवारें के साथ चाय पी उनकी बात सुनी बस में लोग आते हैं, हम पैदल चलते हैं पदियात्रा में चलते हैं, क्यूँ? आपके दिल में जो है वो हम समझना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं हम अपनी मन की बात नहीं रखना चाहते हैं हम आपकी मन की बात सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और यात्रा में हमने पिछली यात्रा में एक नारा निकाला था नफरत के बाजार में मोहबत की दुकान खोलनी है और पिछले दो दिन आपने यात्रा में मौबबत की दुकान खोली है इसके लिए दिल से आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ जहां भी हम गए हैं वहां बिहार के युवा माताएं, बहने किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार सब ने यात्रा का समर्थन दिया अपने पूरी की पूरी शक्ती यात्रा को दी और जितनी भी मौबबत दे सकते थे आपने हमें दिया इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ और अंत मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि समाजिक नयाय और आर्थिक नयाय से बड़ी कुछ बात नहीं है यही है हिंदुस्तान का भविश्य अगर आप अच्छा चाहते हैं तो आर्थिक नयाय और समाजिक नयाय हिंदुस्तान की जन्ता को देना ही पड़ेगा आप सब का दिल से धन्यवाद नमस्कार जैहिंद